Hello friend, good morning, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। What do you feel connected with? Today we will study about what is the meaning of work. It means कार्य क्या है और इसका क्या अर्थ है, और हम CC8 में इस टॉपिक को पढ़ते हैं, means work Education. Work Education क्या है, इसका मीनिंग, इसकी डेफिनेशन, इन सबको हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं। तो लेट्स ट्राई, लेट्स स्टार्ट। जब भी हम कोई कार्य का नाम हमारे माइंड में आता है तो हमें क्या, हमारे माइंड में क्या आने लगता है? यही कि डेली रूटीन के वर्क, जैसे सोना, खाना, पढ़ना या फिर, अ, मोबाइल चलाना, कार चलाना, जिम, जिम जाना, ये सब क्या लगता है हमें, वर्क लगते हैं। जो एक नॉर्मली लैंग्वेज में देखे कि वर्क क्या है, अ, इट मीन्स हम जो डेली रूटीन के कार्य करते हैं, जो भी डेली रूटीन में हम एक्टिविटीज़ करते हैं, वो सब क्या होती है, वर्क की कैटेगरी में आती है। नेक्स्ट, सबसे पहले हम देखेंगे कि मेंटल एक्टिविटीज़ कौन-कौन सी होती है, क्या होती है, क्या होता है मेंटल एक्टिविटीज़ में। फर्स्ट वन है हमारी मेंटल एक्टिविटीज़। मेंटल एक्टिविटीज़ वे एक्टिविटीज़ होती है जिनमें हमारा जो माइंड होता है वो मोर एक्टिव होता है। आप कोई एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि हम पढ़ रहे हैं, उसमें क्या होगा, हमारा जो माइंड है वो मोर एक्टिव होगा रदर देन हमारी लिम्स के। जो हमारी लिम्स हैं उनके जो हमारा माइंड है वो ज़्यादा एक्टिव होगा, means mind more active. Next, now in this picture you can see that कुछ जो कर्मचारी है वो इस कार्य में बिजी है, जो कंप्यूटर पर कार्य कर रहे हैं। इसमें क्या होगा, उनका जो माइंड है वो मोर एक्टिव होगा रादर देन लिम्स के, क्योंकि जो हम जैसे पढ़ना, पेंटिंग्स करना, उसमें हमारे पेंटिंग्स में क्या होगा, हमारे लिम्स भी एक्टिव हो गए, बट हम, हम ऐसा कह सकते हैं कि जो हमारा मेंटल है, माइंड है, वो ज़्यादा एक्टिव है हमारे लिम्स के। नेक्स्ट, नंबर टू, फिजिकल एक्टिविटीज़, शारीरिक क्रियाएं। फिजिकल एक्टिविटीज़ कौन कौन सी होती है? वे एक्टिविटीज़ जिनमें हमारे जो लिम्स है वो मोर एक्टिव होते हैं, लिम्स आर मोर एक्टिव। ऐसे कौन कौन से वर्क्स होते हो सकते हैं? जैसे कि एक किसान है, वो खेत में कार्य कर रहा है, तो क्या होगा, जो उसके लिम्स है, फिजिकली उसकी बॉडी है, वो मोर एक्टिव है रादर देन माइंड के। माइंड भी एक्टिव है, लेकिन जो ज़्यादा एक्टिव है वो क्या है, वो उसकी लिम्स है, बॉडी पार्ट्स है। Next, now you can see in this picture, इसमें एक लड़की है जो कि योगा कर रही है और एक लड़का है जो कि बाइसिकल चला रहा है। इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे जो लिम्स है वो मोर एक्टिव है रादर देन माइंड के। माइंड भी एक्टिव है, हम ऐसा नहीं कहेंगे कि पूरी तरह हमारा जो लिम्स है वही एक्टिव है, नहीं, हमारा जो लिम्स वगैरह है वो मोर एक्टिव है रादर देन माइंड के। माइंड से ज़्यादा हमारे क्या एक्टिव है, लिम्स। नेक्स्ट, अब हमारे माइंड में क्वेश्चन आने लगता है कि whether mind and limbs work separately, क्या जो माइंड और लिम्स है वो अलग-अलग कार्य करते हैं? इस क्वेश्चन के आंसर को हम नेक्स्ट स्लाइड में समझेंगे। देखिए, अब हम इस पिक्चर के थ्रू इस वाले क्वेश्चन को समझ सकते हैं। कोई किसान है, वो क्या कर रहा है कि बगीचे में पेड़ लगा रहा है। वो पेड़ एक ऐसी जगह पे लगाएगा जहाँ उसे प्रॉपर पानी मिलेगा, खाद मिलेगी, अच्छे फर्टाइल भूमि होगी। तो उसमें क्या हुआ, उसके लिए उसे माइंड लगाना पड़ेगा और उसे बोने के लिए उसे क्या करना पड़ेगा, उसे अपने लिम्स का यूज़ करना पड़ेगा। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि जो माइंड है और जो लिम्स है वो कोऑर्डिनेशन के फॉर्म में कार्य करते हैं, ठीक है, उनका कोऑर्डिनेशन होता है। नेक्स्ट, अब हम देख लेते हैं कि हम वर्क को कंक्लूड कर लेते हैं कि वर्क है क्या, एक्चुअल में वर्क है क्या। Work means those activities related to physical labor and which fulfill our responsibilities toward self, community and nation. Work क्या है? Work means those activities, work वे क्रियाएं होती हैं जो रिलेटेड होती है, जो रिलेटेड होती है फिजिकल लेबर से, जो फुलफिल करती है, जो पूर्ण करती है हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटीज को। किसके, किसके लिए?
सेल्फ के लिए, कम्युनिटी के लिए और नेशन के लिए। अर्थात हम हिंदी में बोल सकते हैं कि कार्य का अर्थ उस शारीरिक श्रम या क्रियाओं से लिया जाता है जो हमारे उत्तरदायित्व की पूर्ति करती है। किसके लिए? हम सेल्फ के लिए कार्य करते हैं, हम समुदाय के लिए कार्य करते हैं, हम राष्ट्र के लिए कार्य करते हैं। सेल्फ के लिए कार्य करना जैसे कि हम जो जैसे नहाते हैं, खाना खाते हैं, ये क्या है? सेल्फ के लिए कार्य करना है। और समुदाय के लिए कार्य जैसे कि हम अपने आसपास स्वच्छ रखते हैं। और राष्ट्र के लिए कार्य जैसे कि हम किसी गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं या फिर किसी जॉब में जाते हैं तो हमारा एक राष्ट्र की ही उन्नति होगी ना कहीं ना कहीं। तो हम जो हमारा वर्क है उसे सोच सकते हैं, वो ऐसी एक्टिविटीज़ है, वर्क एक ऐसी एक्टिविटीज़ है जिसमें फिजिकल लेबर होता है और मेंटल लेबर भी होता है साथ ही साथ। तो जो हमारी जो हमारी फुल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुल करती है, किसके लिए? सेल्फ के लिए, कम्युनिटी के लिए एंड नेशन के लिए। अंडरस्टैंड? चलो नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। अब हम देख लेते हैं Work Education. अभी हमने पिछले स्लाइड में वर्क के विषय में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे Work Education के विषय में। What is work education? Work education, work education is considered purposeful, meaningful physical labour. कैसा है? पर्पसफुल भी है और मीनिंगफुल भी है। Which organize inherent part of educational process, जो अंतर्निहित है, इनहेरेंट पार्ट है कहीं का एजुकेशनल प्रोसेस का। इट मीन्स कार्य एक उद्देश्यपूर्ण अर्थात पर्पसफुल एंड मीनिंगफुल एक शारीरिक श्रम है, फिजिकल लेबर है, जिसे शैक्षिक प्रक्रिया के अंतर्निहित भाग के रूप में संगठित किया जा सकता है, अर्थात ऑर्गेनाइज्ड किया गया है। Now it is deemed as the production of meaningful material. यह क्या है? मीनिंगफुल मटेरियल है एंड कम्युनिटी सर्विस है, in which the children share experience of contentment and pleasure. जो क्या करते हैं स्टूडेंट्स अपने शेयर करते हैं क्या एक्सपीरियंसेस को ऑफ कंटेंटमेंट और एंड प्लेजर, खुशी के साथ कार्य करते हैं। जैसे इसे सार्थक सामग्री और सामुदायिक सेवा, इसे सार्थक सामग्री और सामुदायिक सेवा के उत्पादन के रूप में समझा जा सकता है, जिसमें बच्चे संतोष और आनंद का अनुभव करते हैं। जैसे कि जब भी बच्चा, जब भी छोटा बच्चा कोई कार्य करता है वो बहुत ही खुशी-खुशी करता है, इसलिए हम उसे कह सकते हैं कि बच्चे संतोष और आनंद का अनुभव करती है इसमें। नेक्स्ट, Concept of work education can be understood better through the following factor. जो Work Education का कॉन्सेप्ट है, हम उनको इन फैक्टर के थ्रू समझ सकते हैं। First one is is it establish coordination in hand and brain. ये क्या करता है, जो हमारे हैंड होता है एंड ब्रेन होता है उसके बीच कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करता है। कैसे? जैसे कि हम कोई कार्य कर रहे हैं, मान लीजिए हम कोई राइटिंग वर्क कर रहे हैं, उसमें क्या होगा, हमारी लिम्स भी एक्टिव होगा, मीन्स हमारा हैंड भी एक्टिव होगा एंड हमारा माइंड भी एक्टिव होगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारा जो हैंड एंड माइंड है उसके बीच कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करता है। नाउ इन हिंदी, यह हाथ और मस्तिष्क में समन्वय स्थापित करता है। It is an essential and significant factor in learning process. ये क्या है? एसेंशियल एंड सिग्निफिकेंट फैक्टर है कहीं का, लर्निंग प्रोसेस का, सीखने का जो हमारा प्रक्रिया होती है उसका एसेंशियल पार्ट है। नेक्स्ट, यह सीखने की प्रक्रिया में एक आवश्यक और महत्वपूर्ण कारक है। Next, it is visible in the form of useful service and productive work for community. ये कहीं के रूप में दिखता है, ये विजिबल होता है यूजफुल सर्विस के लिए and productive work for community. जो हम कम्युनिटी के लिए जो भी हम कार्य करते हैं वो प्रोडक्टिव वर्क होता है, किसके लिए? कम्युनिटी के लिए। यह समुदाय के लिए उपयोगी सेवा और उत्पादक कार्यों के रूप में दिखाई देता है। Next, it is based on the principle of learning by doing. हर एक साइकोलॉजिस्ट ने ये बात बोली है कि बच्चे को जो भी सिखाया जाए वो learning by doing, learning by activities, learning by play, जो भी बच्चे को सिखाया जाए वो किसी क्रिया के थ्रू, किसी खेल के थ्रू, किसी करके सीखने के थ्रू सिखाया जाए, क्योंकि ये साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल है। ये इतना इम्पोर्टेंट है कि बच्चा जब एक्टिव होगा तभी तो वो सीख पाएगा, तो इसलिए ये लर्निंग बाय डूइंग के प्रिंसिपल पर बेस्ड है। नेक्स्ट, यह करके सीखने के सिद्धांत पर आधारित है। It develops skill like problem solving, critical thinking and decision making. जब भी हम कोई कार्य करते हैं उसमें हम सोचते हैं कि वो हमारे लिए क्या होती है, प्रॉब्लम होती है, जब तक हम उसका सॉल्यूशन न कर ले। मान लीजिए मेरा हमारा कोई वर्क है, हमारा एक टॉपिक है, वो हमें क्लियर नहीं हो पा रहा है, वो क्या हुई हमारे सामने, क्या हुई प्रॉब्लम हुई। अब हम उसके लिए थिंकिंग करेंगे, क्रिटिकल थिंकिंग करेंगे कि ये हमारे लिए, हम इसे यूट्यूब से पढ़े या फिर किसी टीचर के थ्रू पढ़े, क्लास में पढ़े, तो क्या है हमने इसके लिए क्या किया, थिंकिंग की, हमने उसके बारे में सोचा। एंड डिसीजन मेकिंग, हमने डिसीजन लिया कि हम इसे यूट्यूब से पढ़ेंगे, हमने फाइनली डिसीजन ले लिया कि हम इसे किसी टीचर से पढ़ेंगे, फ्रेंड से पढ़ेंगे या फिर हम यूट्यूब से पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, यह समस्या समाधान, आलोचनात्मक चिंतन और निर्णय लेने जैसे कौशल विकसित करता है।